Welcome to my YouTube shorts. तो आज का टॉपिक है DNA replication. DNA replication is the phenomena in which a duplicate copy of DNA is synthesized. DNA replication वो प्रोसेस है जिसमें कि डीएनए का जो है सो डुप्लीकेट कॉपी जो है सो सिंथेसाइज होता है। एक डीएनए से जो है सो दो डाउटर डीएनए मॉलिक्यूल का जो है सो फॉर्मेशन होता है। इसमें जो है सो डीएनए का जो है सो कॉपी बनता है। अब ये डीएनए replication में होता क्या है? तो replication के समय जो है so two during replication two strand of the DNA helix separate and each strand act as a template for synthesizing new complementary strand. आप जैसा कि हम जानते हैं कि डीएनए का जो है सो दो स्ट्रैंड होता है, तो जो दोनों स्ट्रैंड डीएनए हेलिक्स का होता है वो सेपरेट करता है, और जो ओल्ड स्ट्रैंड होता है जिसको कि हम पेरेंट स्ट्रैंड बोलते हैं वो टेम्पलेट की तरह एक्ट करता है और वो जो है सो न्यू जो है सो स्ट्रैंड को सिंथेसाइज करता है, और जो दूसरा स्ट्रैंड जो है सो वो वैसे ही रिमेनिंग रह जाता है। तो after completion of replication each DNA molecule would have one parental and one newly synthesized strand. This method is called semi conservative replication. DNA replication जो है सो सेमी कंजर्वेटिव replication है, है जैसा कि आप देख सकते हैं। ये देखिए, ये है डीएनए हेलिक्स का स्ट्रक्चर। ये हेलिकल स्ट्रक्चर होता है डीएनए का। ये जो है सो न्यूली सिंथेसाइज स्ट्रैंड है और ये जो है सो पेरेंट स्ट्रैंड है। पेरेंट स्ट्रैंड जो है सो टेम्पलेट की तरह एक्ट करता है और जो है सो न्यूली सिंथेसाइज स्ट्रैंड को फॉर्म करता है। आप देख सकते हैं कि डीएनए स्ट्रैंड जो है वो सेपरेट करता है। ये है न्यू स्ट्रैंड, ये है old strand. Parent DNA strand जो है सो ब्रेक करेगा। उसके बाद जो है so two molecule of daughter DNA जो है सो फॉर्म हो जाएगा, जिसमें कि एक पेरेंट स्ट्रैंड रहेगा, एक न्यू स्ट्रैंड रहेगा। तो डीएनए replication जो है वो सेमी कंजर्वेटिव replication क्यों है? क्योंकि उसमें से दो स्ट्रैंड में से सिर्फ एक स्ट्रैंड जिसको कि पेरेंट स्ट्रैंड बोलते हैं वो टेम्पलेट स्ट्रैंड की तरह एक्ट करता है और जो है सो न्यू स्ट्रैंड को बनाता है, और एक स्ट्रैंड जो है सो ऐसे ही रह जाता है। जैसे कि आप देख सकते हैं ये स्ट्रैंड था, यहाँ से सेपरेट होना शुरू किया ये टू स्ट्रैंड, जिसमें कि जो पेरेंट स्ट्रैंड जो है, ये देखिए जो पेरेंट स्ट्रैंड जो है वो टेम्पलेट की तरह एक्ट करके न्यू स्ट्रैंड बना रहा है और ये जो है सो रिमेनिंग है।